पहले दरोगा ने ब्यापारी को जड़ा थपड फिर एसीपी मैडम ने सरयाम धमकाया वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल खाके वर्दी वालों की दबंगाई वाली ये तस्वीर कानपुर की है यहां के पुलिस अपने गुड़ वर्ख की बज़ाए अपने कारनामों कोले करक्सर चर्चा में बनी रहती है ताजा मामला सीसा महुथाना शेत्र का है जो हाँ एसीपी के सामने ही एक दरोगा ने व्यापारी को थपड़ जड़ दिया हद तो तब हो गई जब व्यापारी ने इसका विरोध किया तो एसीपी मैडम मामले को शान्त करने की वज़ाए खुद धमकाने लगी पहले ये पुलिस की दबंगाई वाला वीडियो देखिए त्ट आपने मुझे थापने थाप प्रसप्र को था था थाप आपको बता दें कि सी समो थाना की पुलिस सी समो बाजार में अतिकर्मन हटाने गई थी इसी दोरान वहां के ब्यापारी के साथ पुलिस की कहा सुनी हो गई अतिकर्मन हटाने की कारवाई के दोरान एसी पी श्वेता कुमारी सी समो थाने की फोर्स के साथ मौजूद थी एसी दोरान एक ब्यापारी अतिकर्मन हटाने की कारवाई का वीडियो बनाने लगा पुलिस ने उसे वीडियो बनाने से रोका और उसकी दुकान में घुस गई व्यापारी ने जब आपती जताई तो सीता मौत हाने के एक दरोगा ने उसको थपड मार दिया व्यापारी ने जब उसका विरोध किया तो वहाँ पर मौजूद ECP शेता कुमारी ने कहा कि तीन थानों के फोर्स यहीं पर खड़ी कर दूँगी में नाराजगी है तो पुलिस को कानुनी कारवाई करनी चाहिए लेकिन थपड क्यों मारा पुलिस को पर खड़ी है तो पुलिस को आठावा देगी है तो पुलिस को पर खड़ी को नारा था कि इस पाई को पर खड़ी को लाइट बाएट बन गळे लो पाहर थो ही चासकते मारो आप मार लोको ओधर बैठ लो आप अलों अब बात करो आप बात करो आज दिनांग 22,2023 को थाना शेत्र सीसा महों में पैदलकृष्ट के दोरा जग पुलिस दोरा अतिक्रमर हटाने के लिए दुकानदारों से बादचित की गए तो उसी बीच दोनों पक्षों के बीच कहा सुनी हो गई जिसमें एक दरोगा दोरा अगतरता करने की बाद संग्य पुलिस का कहना है कि मामले को शांत करा लिया गया है आरोपी दरोगा के खिलाफ कारवाई की जा रही है पंजाब के स्टीवी के लिकांदपूर से अंबरी शितर पार्थी की रिपूर्ट